All the details filled in this video are fictitious and have nothing related to any person or company. The purpose of making this video is to provide the right information to our viewer.
Hello friends, welcome in my YouTube channel gun point पे knowledge. तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं किस तरीके से आप Bank of India में अपना KYC form fill कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कोई दूसरा KYC form मिला है तो नीचे मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं कोई दूसरा KYC form आपको किस तरीके से भरना है Bank of India का। तो दोस्तों KYC form fill करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसके साथ जो डॉक्यूमेंट लगेंगे वो आपका आधार कार्ड और पैन कार्ड की एक एक फ़ोटोकॉपी लगेगी और एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो की आपको ज़रूरत पड़ेगी। और ये पूरा का पूरा फॉर्म आपको कैपिटल लेटर में भरना है, स्मॉल लेटर्स में कुछ भी नहीं भरना है। और हम KYC form भरते किस लिए हैं, जब हमें कोई एड्रेस चेंज कराना होता है या मोबाइल नंबर चेंज कराना होता है या आपको ईमेल आईडी चेंज करानी होती है, तब हम KYC form fill करते हैं। तो अब आइए देख लेते हैं किस तरीके से आपको KYC form fill करना है, भरना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपसे अका-, आपका अकाउंट नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको अपने पासबुक से आप देख के अपना अकाउंट नंबर पूरा कंप्लीट लिख देना है, ठीक है। अपने पासबुक से देख के लिखना है, कोई गलती नहीं करनी है। यहाँ पे आपसे ब्रांच का नाम पूछा जा रहा है, तो जो भी आपके ब्रांच का नाम है वो ब्रांच का नाम आपको लिख देना है। अगर आप अपने नाम के साथ कोई टाइटल लगाते हैं मिस्टर मिसेस, तो यहाँ पे आपको लिखना है। अगर आप कोई टाइटल नहीं लगाते हैं तो इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, ओके। अब यहाँ पे जेंडर पूछा जा रहा है, अगर आप लड़के हैं तो यहाँ पे मेल के ऊपर टिक कर देना है, लड़की हैं तो फीमेल के ऊपर टिक कर देना है। अब यहाँ पे नेम पूछा जा रहा है तो यहाँ पे आपको नाम लिख देना है, एक स्पेस छोड़ देना है और यहाँ पे आपको अपना सरनेम लिख देना है। सरनेम या कास्ट जो भी है वो यहाँ पे लिख देनी है, ठीक है। नाम, फिर यहाँ पे आपको अपना सरनेम लिख देना है। तो भैया नीचे चलते हैं। यहाँ पे आपको एक अपनी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगा देनी है और यहाँ पे आपको अपने साइन कर देने हैं, ठीक है। आधे साइन जो है फ़ोटो पे होंगे और आधे साइन जो है नीचे होंगे, जैसे मैंने कर रखा है वैसे ही आपको सेम टू सेम देख के कर देना है, ओके। आपको अपने साइन कर देने हैं इधर। अब उसके बाद यहाँ पे आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछी जा रही है, तो यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ बता देनी है। सबसे पहले आपको डेट बता देनी है, फिर यहाँ पे आपको मंथ बता देना है, फिर यहाँ पे आपको ईयर बता देना है, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से आपको कंप्लीट अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है। नेशनैलिटी में यहाँ पे आपको इंडिया के ऊपर टिक कर देना है। तो दोस्तों ये जो चौथे नंबर पे दिखाया रहा है स्टेटस प्लीज टिक, तो यहाँ पे आपको रेजिडेंट इंडिविजुअल के ऊपर टिक कर देना है। और ये पाँचवें नंबर पे परमानेंट अकाउंट नंबर, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपना पैन कार्ड का नंबर लिख देना है अपने पैन कार्ड से देखकर, ओके। और यहाँ पे आपको पैन कार्ड ये जो है इसके ऊपर आपको एक बार टिक कर देना है कि हम भाई पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी अटैच कर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे हमने टिक किया है, ओके। तो यहाँ पे आपसे आपका एड्रेस मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस लिख देना है अपने आधार कार्ड से देख के। और यहाँ पे देखिए सिटी, टाउन या विलेज, तो जो भी आपका है उसके ऊपर टिक कर देना है। जैसे हमारी सिटी है तो मैं सिटी के ऊपर टिक किया और यहाँ पे दिल्ली लिख दिया, ठीक है। तो जो भी आपका है उसके ऊपर आपको टिक करके आपको बता देना है दिल्ली है, मतलब जो भी आपका विलेज है या सिटी है। यहाँ पे पिन कोड, जो भी आपके एरिया का पिन कोड है वो यहाँ पे आपको पिन कोड लिख देना है।
अब आइए नीचे चलते हैं। अब यहाँ पे आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल पूछी जा रही है। कॉन्टैक्ट डिटेल बोले तो अब आपसे कॉन्टैक्ट जैसे मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गई, इस तरीके की डिटेल। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर लिख देना है। मोबाइल नंबर में क्या लिखना है, आपको अपना ही मोबाइल नंबर लिखना है, किसी दूसरे व्यक्ति का मोबाइल नंबर बिल्कुल मत लिखिएगा। ओके, यहाँ पे ईमेल आईडी पूछी जा रही है तो यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी लिख देनी है। अब यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस बोले तो एड्रेस प्रूफ मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आधार कार्ड के ऊपर टिक कर देना है। ठीक है, अगर आपको आधार कार्ड का ऑप्शन ना मिले तो यहाँ पे एनी अदर प्रूफ के ऊपर टिक कर देना है। वैसे इधर आपको आधार कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी बोले तो आपकी आइडेंटिटी प्रूफ मांगी जा रही है, तो यहाँ पे आपको पैन कार्ड के ऊपर टिक कर देना है। यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है, अदर डिटेल, तो आप जो है पूरे साल में कितने रुपए कमा लेते हैं वो पूछा जा रहा है। सबसे पहले तो यहाँ हम क्या अप टू फाइव लाख बोले तो पाँच लाख तक कमा लेते हैं, पाँच लाख से नीचे नीचे कमाते हैं, पाँच लाख से ऊपर नहीं जाते हैं। तो यहाँ पे आपको अप टू फाइव लाख के ऊपर टिक कर देना है। ओके, बाकी यहाँ पे कुछ भी टिक करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इसे खाली छोड़ दीजिए। यहाँ पे प्लेस में आपको जो भी आपकी प्लेस है वो लिख देनी है, जिसमें दिल्ली है मैंने दिल्ली लिख दी, तो जो भी आपका प्लेस है वो लिख दीजिएगा। डेट, जिस दिन आप इस फॉर्म को सबमिट करने जाएंगे ब्रांच में उस दिन की डेट आ जाएगी यहाँ पे। और यहाँ पे आपको एक अपने प्यारे से सिग्नेचर कर देने हैं, हस्ताक्षर कर देने हैं। तो इसी के साथ जो है आपका account opening form bank of India का कंप्लीट हो जाता है।